ज़िंदगी में खुशियों की दस्तक होते ही हमें ऐसा लगता है मानो हमें सब कुछ मिल गया हो। दिल झूम झूम कर नई ज़िंदगी के सपने सजोने लगता है। लेकिन ज़रा सी गम की दस्तक होते ही पूरी तस्वीर बदल जाती है। हमारी खुशियों में दरारें पड़ने लगती हैं। हम डिप्रेस्ड हो जाते हैं। ये जानते हुए भी कि डिप्रेशन एक ऐसी बीमारी है जो हमें अंदर से खोखला कर देती है। आपकी खुशियों की ऐसी ही दरारों को भरने की हमारी ये कोशिश है Crystals Aur Hum। आपको डिप्रेशन से दूर करने की कोशिश है Crystals Aur Hum। मैं हूं Rahila Rehman और मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Anoop Agarwal जी, जो Crystals के जाने माने एक्सपर्ट हैं और जो आपको आज बताएंगे कि कैसे Crystals के जरिए आप डिप्रेशन से दूर हो सकते हैं। आइए स्वागत करते हैं Anoop Agarwal जी का। अनूप जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार राहिला, आपने बहुत सही कहा।
नमस्ते। जी।
आज का ये बहुत टॉपिक इंपॉर्टेंट है, डिप्रेशन।
जी। जी।
यहाँ पे अक्सर हम लोगों ने ये देखा है कि डिप्रेशन का क्या मतलब है।
जी।
अक्सर लोग कह देते हैं हमारे को इंटरेस्ट नहीं है किसी चीज़ में, या वो अपनी ज़िंदगी से भी अपनी इच्छा खो देते हैं।
हम्म, हम्म। बिल्कुल। हम्म, हम्म।
यहाँ पे डिप्रेशन क्यों हुआ, उसका रूट कॉज जानना ज़रूरी है।
जी। बहुत ज़रूरी है।
जब तक हमें रूट कॉज नहीं मिलता, डिप्रेशन क्यों हुआ, आपस के विचारों में, आपस के संबंधों में या अपने कैरियर में सक्सेस नहीं मिलना, तो कहीं पे भी डिप्रेशन आ सकता है।
जी। जी। बिल्कुल।
यकीन मानिए, ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है।
जी।
हम कहाँ पे फंसते हैं, कहाँ उलझ जाते हैं।
जी।
जो आज मेरे पास है मैं उसको एंजॉय नहीं कर रहा हूँ, कल क्या होगा उसकी सोच में जो आज है उसको भी ख़राब कर रहा हूँ। एक छोटे से बच्चे का यहाँ एग्जाम्पल लेता हूँ।
जी, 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 जी।
वो छोटा बच्चा क्या करता है, उसने एक चीज़ मांगी और आपने मना कर दी, तो उसने क्या किया, वो थोड़ा सा रोया।
जी। हाँ।
अब आपने कहा कि नहीं रो मत बेटा, आपने उसकी डिमांड पूरी कर दी।
एग्जैक्टली। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
लेकिन अगर उसको रोने भी दिया और फिर भी डिमांड पूरी नहीं करी तो वो तोड़ा फोड़ी पे उतर आएगा।
हम्म, हम्म। जी, जी, जी,
तो आप कहेंगे कि अच्छा भैया हमारा बच्चा तो बहुत ज़्यादा उद्यमी है, बहुत ज़्यादा शैतान है, लेकिन यहाँ पे क्या चीज़ की कमी थी, उसको क्या चाहिए था, उसको ना दे के उसको हमने स्ट्रेट वे मना किया।
जी। ज़िद्दी है। हम्म, हम्म, हम्म। जी, जी, जी।
अगर वहीं पे हम उस चीज़ की रिक्वायरमेंट या तो पूरी करते या उसको प्लस माइनस समझा देते कि इसको हम इसलिए नहीं दे रहे।
हम्म। जी। हम्म, हम्म।
अब उसकी भाषा में हमें समझाना है तो वो डिफरेंस आ जाएगा और वहाँ पे ये तोड़ फोड़ तक चीज़ें चली जाती
जी। है। ऐसे माहौल में, ऐसी सिचुएशन से बाहर निकलने के लिए Crystals कैसे हेल्पफुल होते हैं और कौन से रिकमेंड करेंगे आप?
यहाँ पे अलग अलग तरह के Crystals हैं छोटे छोटे Crystals होते हैं जो बॉडी के साथ टच किए जाते हैं।
हम्म, हम्म।
वो भी सिंपल है, रात को सोते वक्त अपना बांध लिया या दो स्टोन्स हैं पकड़ने के लिए, अगर आप उनको पकड़ेंगे, अपने अपने हाथ में लेंगे और वो धीरे धीरे करके एनर्जी बॉडी के अंदर फ्लो होती है और सीधा स्टिमुलेट करती है हमारे ब्रेन को।
जी। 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 जी।
वहाँ पे हमारे को डिफरेंस पता लग जाता है कि जो मैंने डिसीजन लिया है वो गलत है या सही है।
जी। हम्म, हम्म। जी।
और एक मैं रिक्वेस्ट आप सभी से करूँगा, किसी भी चीज़ का रिस्पॉन्स इमीडिएट मत दीजिए। आपको कोई चीज़ पसंद है या नहीं पसंद, आप उसमें आधा घंटे का समय नियम बांध लीजिए कि मुझे आधे घंटे बाद रिस्पॉन्स करना है, तो आपका गुस्सा भी ठंडा हो जाएगा और आप अच्छे बुरे की पहचान खुद ही कर पाएंगे।
अच्छा। Exactly, बिल्कुल। एग्जैक्टली, बिल्कुल सही बात आपने बोली है। एक ईमेल यहाँ पर अनूप जी हम ले लेते हैं।
श्योर।
इन्होंने लिखा है, अनूप जी मेरा नाम मालती शर्मा है, मेरी बेटी का एक फ्रेंड था, अच्छा फ्रेंड था, शायद उन दोनों में प्यार भी था।
हम्म।
एक दिन जब वो उससे फ़ोन पर बात कर रही थी तो बात करते करते ही उसके फ्रेंड का एक्सीडेंट हो गया और उसकी डेथ भी हो गई।
हम्म।
तब से आ, मेरी बेटी डिप्रेशन में है कि उसकी डेथ उसकी वजह से हुई है, उसकी डेथ की ज़िम्मेदार वो है और आज तक वो उस डिप्रेशन से बाहर नहीं निकल पाई है।
ओहो। हम्म।
प्लीज़ आप मेरी हेल्प कीजिए।
देखिए, जो कुछ भी हुआ बहुत बुरा हुआ। यहाँ पे बच्ची के अंदर ये भाव आना बिल्कुल लाजमी था। अगर वो ड्राइविंग कर रहा होगा और उस टाइम फ़ोन पे बातचीत चल रही होगी तभी एक्सीडेंट हुआ होगा। नेचुरली ऐसे केसेस के अंदर उस बच्चे के अंदर गिल्ट आ जाएगा।
जी।
लेकिन इस गिल्ट को दूर करना वो हमारा काम है।
हम्म। जी जी।
बच्चे को आप लेके हमारे पास आ जाइए और उस बच्चे से हम यकीन मानिए कि आपकी बेटी बाद में पहले हमारी और वो बेटी बिल्कुल ठीक हो जाएगी।
तो मालती जी, बहुत बड़ी बात यहाँ पे अनूप जी ने बोली है कि आप अपनी जो बेटी है उसको लेकर आइए, बिकॉज़ इस तरीके की जो सिचुएशन है उस पर फ़ोन पे गाइडेंस नहीं दी जा सकती, या फिर मैं कहूँ कि आपको कोई रिकमेंड नहीं किया जा सकता कि ये crystal ले जाकर घर में रख दीजिए तो बेटी ठीक हो जाएगी। बहुत अच्छा होगा अगर आप पर्सनली आके अनूप जी से मिलें, क्योंकि वो प्रॉपर गाइडेंस आपको दे पाएंगे, उसकी साइकी जो है उसे समझ पाएंगे बेसिकली, और उसके बाद रिकमेंड कर पाएंगे Crystals.
क्योंकि इसमें काउंसलिंग भी चलेगी और साथ में जो crystal, जो मिनरल्स की जो रिक्वायरमेंट है उस एज के हिसाब से उसको कितना डेफिशिएंसी हुई है वो उसको भी सब्स्टिट्यूट किया जाएगा।
जी, जी, बहुत बहुत ज़रूरी। एग्जैक्टली। हम्म, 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 हम्म। जी, तो आप समझ गए होंगे मालती जी कि अनूप जी ने अ, क्या अ, वो चाहते हैं कि आप अपनी बेटी को लेकर आएँ और किस तरीके से उनका पूरा प्रोसीजर चलेगा उसको ठीक करने के लिए। उसके बाद रिजल्ट पॉजिटिव होगा, इस बात की गारंटी हम दे सकते हैं। <laughs> जी अनूप जी, यहाँ पर उम, जैसे ये डिप्रेशन हुआ, उसको ऐसा फील होता है गिल्ट फीलिंग की वजह से डिप्रेशन हो गया, और कई बार हम देखते हैं कि पढ़ाई की वजह से डिप्रेशन हो जाता है।
बिल्कुल।
तो आपने Crystals बताए कि कैसे इस्तेमाल किए जा सकते हैं, लेकिन जैसे दूसरी बीमारियों की बात करूँ या फिर किसी और चीज़ की बात करूँ, अलग-अलग Crystals होते हैं उनके लिए। डिप्रेशन भी अलग-अलग टाइप्स के होते हैं, उनके भी अलग-अलग Crystals होते हैं या एक ही crystal सब तरीके के डिप्रेशन को?
नहीं, एक crystal सब में काम नहीं करेगा।
जी, जी।
इसमें कंपोजिशन दिया जाता है, मतलब उसके कॉम्बिनेशन दिया जाएगा।
हम्म, हम्म, हम्म।
आप जैसे टैबलेट आप एक खाते हैं तो उसके अंदर एक सॉल्ट नहीं है, उसके अंदर मिनरल्स, डिफरेंट मिनरल्स हैं और उसका एक बना के एक टैबलेट बना दी गई है, या आप कोई सिरप ले रहे हैं या कोई भी चीज़ ले रहे हैं।
जी। जी, जी। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म।
लेकिन वहाँ पे क्या है, इनटेक है, इनटेक बॉडी एक्सेप्ट कर रही है या नहीं कर रही, उसका साइड इफेक्ट हो सकता है।
हम्म, हम्म। जी।
लेकिन यहाँ पे जो Crystals आप यूज़ करेंगे, जो हम लोग इकट्ठे ग्रुप बना के देते हैं, वो बॉडी उतना ही एक्सेप्ट करेगी जितनी बॉडी की रिक्वायरमेंट है।
जी, जी, जी। जी, जी, जी।
तो उस केस में ये हंड्रेड परसेंट सेफ रहते हैं।
एग्जैक्टली। और ये इसका आई मीन टाइम पीरियड जो है वो क्या रहेगा? आप जैसे आपने पहले भी मुझे बताया था कि अगर आपकी पॉजिटिविटी आपके अंदर आ गई, आपको फील होता है, तो फिर उनको यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है।
नहीं,
लेकिन कोई टाइम पीरियड ऐसा होता है कि डिप्रेशन अभी तक दूर नहीं हुआ, तो जो स्टोन आप यूज़ कर रहे हैं, जो crystal यूज़ कर रहे हैं, उसकी वर्ड अगर मुझे समझ नहीं आ रहा, लेकिन अगर एक्सपायरी डेट होती जी।
उसकी एक्सपायरी एज सच कुछ नहीं है। यहाँ पे जो रिक्वायरमेंट है वो ये है कि उसमें से कितना मिनरल एब्जॉर्ब हो चुका है।
ओके।
वो स्टोन रह जाएगा, फिर मिनरल प्रॉपर्टी नहीं रहेंगी और in due course of time वो सिर्फ सिंपल स्टोन रह जाएगा।
अच्छा।
लेकिन कब होगा ये डिफरेंट डिपेंड अपॉन कि किस आदमी ने यूज़ किया है, कितना फ्रीक्वेंट यूज़ किया है और उसकी बॉडी ने कितना मिनरल एब्जॉर्ब किया है।
जी, जी।
मान लीजिए मैंने आपको कहा कि एक बॉटल आप पानी ले जाइए, अब कितनी देर में ख़त्म होगा इसकी कोई एश्योरेंस नहीं दे सकता।
हम्म, हम्म, हम्म। जी। Exactly।
हो सकता है सारा दिन हमें प्यास ही ना लगे और हो सकता है एक घंटे बाद ही वो बॉटल खाली हो जाए।
जी, जी। जी।
ये डिपेंड करता है उस बॉडी का मेटाबॉलिज्म के ऊपर, उस बॉडी की रिक्वायरमेंट के ऊपर।
जी।
तो यहाँ पे कोई ऐसा ऐसी कोई डेट हम लोग स्पेसिफाई नहीं कर सकते कि आपको किस तारीख से इम्पैक्ट आएगा।
जी। जी, लेकिन कैसे पता चलता है ये मैं आपसे पूछूंगी, लेकिन उससे पहले एक ईमेल हम ले लेते हैं, बिकॉज़ हम जानते हैं कि हमारे दर्शक बहुत बेसब्री से इंतज़ार कर रहे होंगे इस बात का।
श्योर।
ये दीपिका सिंह जी का ईमेल है। अनूप जी, अनूप जी मेरा नाम दीपिका सिंह है, मैं मेरे भाई की प्रॉब्लम पूछना चाहती हूँ। उनकी शादी हुए छः साल हो गए हैं और उनका एक चार साल का बेटा भी है, मगर उनकी पत्नी का किसी और के साथ चक्कर था और तीन महीने पहले वो बच्चे को छोड़कर उसके साथ चली गई।
हम्म हम्म हम्म।
इस हादसे के बाद भैया तो टूट ही गए हैं, प्लीज़ आप कुछ मदद कीजिए।
देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि चार साल का बेटा हो गया और अगर उनका कहीं और था तो भाई को क्या पता नहीं लगा, और अगर इन केस नहीं भी पता लगा, आप चिंता नहीं करिए, आप आ जाइए और इन Crystals की मदद से भाभी ज़रूर वापस आएगी।
यहाँ पे हमने सिर्फ अपने एक लिंगम स्टोन होता है, एक नेगेटिव रिमूवल का स्टोन का सेट होता है, उनको हम लोग यूज़ करते हैं।
जी, लेकिन ऐसी सिचुएशन में अगर अनूप जी मतलब क्योंकि वो एक बार जा चुकी हैं तो उनके ऊपर डिपेंड करता है कि वो चाहते हैं वो वापस आए आए या ना आए, तो ऐसे में आ, मतलब crystal सेम ही रहेगा या फिर डिफरेंट आप उनकी पर जी।
राहिला, मैंने आपसे पहले भी कहा कि मेरे से बात करना ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ मैं उस आदमी से ये बात करना ज़रूर चाहूँगा कि वो वाकई उनको वापस बुलाना चाहते हैं या एक रिवेंज के लिए वापस बुलाना चाहते हैं।
काउंसलिंग है एग्जैक्टली। जी, यही मैं जानना चाहती थी।
<laughs> क्योंकि अगर वो रिवेंज के लिए वापस बुलाना चाहते हैं तो उस केस में हम मना कर देते हैं।
तो दीपिका जी, हमारी कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपके TV स्क्रीन पे लगातार फ्लैश हो रही हैं, आप कॉन्टैक्ट कर सकती हैं हमें। वैसे पर्सनल हमारा सुझाव यही रहेगा कि आप अनूप जी से पर्सनली आके मिल लें, जिससे वो पूरे अच्छे से समझ पाएँ कि आपके भाई क्या चाहते हैं और फिर उसके बाद ही आपको crystal रिकमेंड कर पाएँ। और अनूप जी, डिप्रेशन के ऊपर हम बात कर रहे थे, यहाँ पर मैं चाहूँगी कि आप हमारे दर्शकों को कोई सुझाव दें कि कैसे डिप्रेशन से बचा जाए।
सबसे पहले तो ये कि आप खुद अपने आप को एनालिसिस करिए, जो कि वाकई टफ काम है, और आप अपनी एनालिसिस करिए कि हमने कहाँ गलती करी है।
जी।
यकीन मानिए, हम किसी को नहीं बदल सकते, अपने आप को बदल सकते हैं। अगर मैं अपने आप को भी नहीं बदल सकता तो यकीन मानिए आप किसी को नहीं बदल सकते। और अगर आपको अपने आप को बदलने में दिक्कत है, टेंशन नहीं है, Crystals हैं।
<laughs> बिल्कुल, Crystals तो हैं ही, हर वक्त हर पल आपकी ज़िंदगी में हर सेकंड साथ देने के लिए। अनूप जी, बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन आपने हमें दी और इतनी अच्छी अच्छी बातें बताई, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you.
तो दोस्तों, डिप्रेशन को अपनी ज़िंदगी में घर मत बनाने दीजिए, क्योंकि ये एक ऐसी बीमारी है जो आपको अंदर से ख़त्म कर देती है। आप खुश रहिए, यही हमारी हमेशा कोशिश रहती है और इसमें आपकी मदद कर सकते हैं Crystals. कैसे करेंगे Crystals मदद और कौन से crystal आपके लिए अच्छे होंगे, ये आप जान सकते हैं हमें कांटेक्ट करके। हमारी कांटेक्ट डिटेल्स हैं
122 Jaina tower 1, district centre, Janakpuri, New Delhi 110058। आप हमें संपर्क कर सकते हैं इन नंबर्स पर nine one nine seven one seven six five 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 seven seven, nine one nine eight nine nine two nine one two zero two, zero double one four five six five one six one five. सुबह 9 बजे से रात 9 बजे तक। हमारा वेबसाइट है www.satyamani.org। हमारा ईमेल है info at the rate of Satyamani dot O R G.
डिप्रेशन को कैसे कर सकते हैं दूर, ये जाना हमने आज के अपने इस एपिसोड में। अगली बार फिर होगी मुलाकात Crystals के बारे में कुछ और जानकारियों के साथ। तब तक के लिए बी पॉजिटिव, कीप स्माइलिंग, क्योंकि हमें आपकी फिक्र है।